बड़ी खबर आपको बंगाल से बता दे जाएं स्कूल शिक्षक भरती रद के मामले में आपको बता दे कलकत्ता में नाराज शिक्षकों ने प्रदर्शन किया है आगे की रणीती के लिए ये तमाम शिक्षक इखटा हुए हैं कल हाई कोट ने रद की शिक्षक भरती और ऐसे में बड़े संख्या में जो शिक्षकों की भरती थी उसको रद कर दिया गया अब शिक्षकों में नाराज की है और कलकत्ता में इन शिक्षकों ने प्रदर्शन भी किया है हलाकि बताया जा रहा है कि खुद इस मामले को लेकर म अमता बेनर जी भी सामने आ चुपी है हाई कोट के अलावा अब वो उच्छ न्याले जाने की लगातार रणीती बना रही है तो ऐसे में स्कूल शिक्षक भरती रद्ध मामले में कलकत्ता में नाराज है शिक्षक और उनका प्रदर्शन यहां देखने को मिला है आगे की रण चुपीस हजार शिक्षक भेरोजगार हो गए यह बड़ी मुसीबत आई और प्रदर्शन कर रहे शिक्षकों का कहना है कि वो आगे की रणीती के लिए आज एक जुट हुए है और बड़ी संक्या में वो आज प्रदर्शन भी कर रहे हैं आगे की रणीती डिसाइड यह कॉलकता का हाट अफ दा सिटी है धरमतला और धरमतला के इस शहीद मिनार मैदान में पेर के नीचे यह लोग जो बैठे है यह सिक्षक है है या था यह अब लाग टके की सवाल है क्योंकि कल कॉलकता हाई कोर्ट की ओर्डर से इन्होंने नौकरी खो दिया हाला कि S.S.C. के तरफ से बताया गया कि इस ओर्डर को चैलेंज करके वो सुप्रीम कोर्ट पे जाएंगे लेकिन आज सुभा होते ही राजी के कई जिलों से यह जो सिक्षक है जो 2016 के पैनल में जिनको नौकरी मिला था वो इस वक्त कॉलकता के शहीद मिनार मैदान में है अपना जो दुख है जो दर्द है उसे बांटने के लिए यह लोग यहाँ पर पहुंचे है और यह लोग अभी सोच रहे किस तरह से इसका मुकाबला किया जाए क्योंकि यह लोग खुद को योग कैंडिडेट बता रहे है आप आप क्या प्राब्लेम हुआ क्या सोच रह है उसको लेकर एंड सदेनली कुई रिवने अंभम लोगों ने न्यूज में देखा कि पूरा जो पैनल है वो पूरा कैंसेल कर दिया गए कि जीनियूर्स